Hello viewers, आज हम class 10th का फोर्थ चैप्टर चिल्ड्रन को समझेंगे। ये एक सिक्स स्टेंजा की शॉर्ट सी पोएम है और इसके पर स्टेंजा, हर स्टेंजा में चार लाइन है और इस पोएम की rhyming scheme A B A B है। इसके राइटर H.W.Longfellow है। आप भी अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और पास ही आने वाले नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली सारी वीडियो आपको टाइम पर मिलती जाए। चलिए अपन अब अपने चैप्टर पर आ जाते हैं। यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि छः स्टेंजा है यहाँ पर आपकी पोएम में और पर स्टेंजा चार चार लाइनें आपको दिख रही होंगी। यह कविता बच्चों के बारे में है। कवि कहता है कि बच्चे आनंद फैलाते हैं और हमें जीवन की चिंताओं से छुटकारा दिलाते हैं। इस कविता में कवि यह भी बताता है कि बच्चों की तरह लापरवाह और खुश नज़र आना किताबों के ज्ञान से कहीं अधिक मूल्यवान है। कवि बच्चों की तुलना सबसे मधुर गीतों से करता है। कवि कहता है कि उसके लिए यह जीवित कविताओं के समान है और बाकी दूसरों के लिए बेजान लाइफ से बेजान जीवन। चलिए इसे लाइन बाय लाइन अपन समझते हैं। ये है हमारा फर्स्ट स्टेंजा, इसकी कुछ मीनिंग देख लेते हैं। परप्लेक्स्ड हैरान, वेनिस्ड गायब। Come to me O ye children for I heard you at your play and the questions that perplexed me have vanished quite away. कवि इन लाइनों में कह रहा है कि ओ बच्चों मेरे पास आओ, क्योंकि मैं तुम्हें तुम्हारे खेलों के दौरान सुनता हूँ और उस वक्त वे प्रश्न जिन्होंने मुझे हैरान परेशान किया था वे तुम्हें सुनते ही बिल्कुल गायब से हो गए हैं, दूर हो गए हैं। चलिए नेक्स्ट स्टेंजा की तरफ बढ़ते हैं। ईस्टर्न पूर्व की ओर, टुवर्ड्स की ओर, थॉट्स विचार, ब्रुक्स मतलब नदियाँ। ये open the eastern window that look towards the sun where thoughts are singing swallows and the brooks of morning run. In lines में कवि बच्चों को पूर्व की खिड़की खोलने वो वहाँ की खूबसूरत नज़ारे देखने की बात कर रहा है। वह कहता है कि तुम पूर्व की खिड़कियाँ खोलो, वे खुली हुई खिड़कियाँ सूर्य की ओर देखती हुई प्रतीत होती है, जहाँ विचार स्वेलो पक्षी की भांति गा रहे हैं और प्रातः काल की नदियाँ दौड़ती हुई नजर आ रही है। चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। सनशाइन सूर्य का प्रकाश या रोशनी, थॉट्स विचार, ब्रुकलेट्स छोटी नदियाँ, माइन मेरे, वाइंड हवा, ऑटम पतझड़ का मौसम, फॉल यानी गिरना, स्नो मतलब बर्फ। In your hearts the birds and the sunshine, in your thoughts the brooklets flow, but in mine is the wind of autumn and the first fall of the snow. इस स्टेंजा में राइटर बच्चों के मन और विचारों की तुलना स्वयं के मन और विचारों से कर रहा है। वह कहता है कि बच्चों, तुम्हारे मन में पक्षियों की प्यारी सी चहचहाहट और सूर्य का प्रकाश है, सूर्य की रोशनी है, और तुम्हारे विचारों में छोटी-छोटी नदियों का बहाव है जो कि कल-कल करते हुए बहती है, किंतु मेरे मन में, मेरे विचारों में पतझड़ के मौसम की चलने वाली हवाएं हैं और शीत ऋतु का प्रथम बर्फ का गिरना है। चलिए अगले स्टेंजा पर बढ़ते हैं, इसकी भी ज़रूरी मीनिंग देख लेते हैं। विस्पर धीरे से बोलना, सनी धूप और एटमॉस्फेयर वातावरण। Come to me O ye children and whisper in my ear what the birds and winds are singing in your sunny atmosphere. ओ बच्चों, मेरे पास आओ और मेरे कानों में आकर धीरे से ये बताओ कि ये जो पक्षी है, ये जो पवन है, ये तुम्हारे इस धूप भरे सुनहरे मौसम में, सुनहरे वातावरण में क्या गा रहे हैं। नेक्स्ट स्टेंजा, कंट्री विंग्स योजनाएं, विजडम बुद्धि या ज्ञान, कंपेयर्ड तुलना करना, केयरसेस लाड़ दुलार करना, ग्लैडनेस हर्ष आनंद खुशी। For what are all our contrivings and the wisdom of our books when compared with your caresses and the gladness of your looks. इन लाइनों में राइटर बच्चों की ओर संकेत करते हुए कह रहा है कि हमारी सारी योजनाएँ किस लिए है, किस काम की है, और हमारा किताबी ज्ञान या किताबों में पढ़ा ज्ञान कुछ भी नहीं है। जब हम उनकी तुलना लाड़ प्यार या तुम्हारे दुलार से करते हैं तो या तुम्हारे चेहरे पर दिखने वाले आनंद से करते हैं, इनके सामने ये सब कुछ फीका पड़ जाता है या फीका सा नजर आता है। ये इस पोएम का लास्ट स्टेंजा है। चलो इसकी मीनिंग देख के लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं।
बैलेड्स गाथाएं या कविताएं, एवर हमेशा, लिविंग जीवित और पोएम्स मतलब भी कविताएं। Ye are better than all the ballads that ever were sung or said, for ye are living poems and all the rest are dead. Writer इन लाइनों में बच्चों को सजीव कविताएं बता रहा है और बाकी सब निर्जीव। इन लाइनों में पोएट बच्चों को यह बता रहा है कि तुम उन सारी गाथाओं और कविताओं से श्रेष्ठ हो जो हमेशा से गाई या कही गई है, पर तुम सजीव या जीवित कविताओं के समान हो। इसके अलावा यहाँ पर सब कुछ निर्जीव और मृत है। और यहाँ पर आप लोगों की पोएम समाप्त होती है। आई होप कि आप लोगों को पोएम अच्छे से समझ में आई होगी। Thank you for watching the video.